गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आइए क्वेश्चन नंबर 5 भी एक बार देख लेते हैं, क्योंकि इसके बेस पर फिर आगे के आप क्वेश्चन कर पाएंगे। हालांकि ये रिवीजन में ही है, ये क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चंस आप लोग पहले कर चुके हैं, फिर भी एक नज़र में देखते हैं। स्टूडेंट्स, क्वेश्चन में ओल्ड पार्टनर्स पी एंड क्यू देखिए दिए हुए हैं और इनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है टू रेस टू वन, जो क्वेश्चन में दिया हुआ है। NCERT क्वेश्चन नंबर 5 में देखिए दिया हुआ है two raise to one. Are new partner है, उसका शेयर है वन बाय फाइव, ठीक है। अभी आर ने कंडीशन लगाई है कि मुझे अपना शेयर पी और क्यू दोनों से चाहिए। कितना कितना चाहिए ये देखिए नीचे लिखा है, I R acquired his share from P and Q in the ratio of one raise to two, यानी 1 और 2 के रेशियो में चाहिए। वन बाय थ्री ए से चाहिए और टू बाय, अ, पी से चाहिए और वन और टू बाय थ्री क्यू से चाहिए अपने शेयर का। आइए इनका नया प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो हम देखते हैं एक बार में। So P's new share, P का रेशियो था देखिए टू बाय थ्री माइनस वो अपने में से देगा कितना, वन बाय फाइव का वन बाय थर्ड, यानी कि वो वन बाय थर्ड पी को देना है और टू बाय थर्ड क्यू को देना है, ठीक है। तो one by five into one by three calculate किया, two by three minus one by fifteen, ये आप जानते ही हैं कैसे कैलकुलेट करना है, रेशियो आ गया नाइन बाय फिफ्टीन। अभी क्यू को कैलकुलेट करते हैं, क्यू का ओल्ड रेशियो था one by three minus one by five का टू बाय थ्री, यानी कि वो अपने शेयर का टू बाय थर्ड इससे लेगा, किससे, क्यू से। तो one by five into two by three, तो one by three minus two by five equal to three by fifteen, ये क्यू का रेशियो भी कैलकुलेट हो गया। आर का शेयर वन बाय फाइव दिया ही हुआ है क्वेश्चन में, जो आप लोग देख ही रहे हैं, ये देखिए दिया हुआ है। बस तीनों के रेशियो देखिए आपके सामने, पी क्यू आर कैलकुलेट करते हैं नीचे। New profit sharing ratio P Q R के देखिए दिए है नाइन बाय फिफ्टीन, अभी कैलकुलेट किया है आपने, ये रहा थ्री बाय फिफ्टीन ये क्यू का है, और वन बाय फाइव देखिए ये आर का है, जो अनचेंज है वो तो उसका नया Partner है, तो इसका तो ऐसा ही रहेगा। एलसीएम लिया और वैल्यूज कैलकुलेट की nine raise to three raise to three, और new profit sharing ratio nine three three, इसको हम और थोड़ा सा छोटा कर सकते हैं, वन वन और थ्री, तो वन वन थ्री का थ्री वन वन जो है ये इनका new profit sharing ratio calculate हो गया। इसके बेस पर स्टूडेंट्स आप नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 7, ये तो, अ, क्वेश्चन नंबर 5 कराया ना, तो क्वेश्चन नंबर 6 आप इसके बेस पर करिए, मैं आपको भेज रहा हूँ, ठीक है। कहीं पर कोई प्रॉब्लम आती है तो बताइएगा। Thank you.